जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी लोग देख रहे हैं samadhanstudy और पुनः मैं लेके आया हूँ आपके सामने वन लाइनर ट्रिक वाली क्लास। और जैसा कि आप लोग देख रहे हैं 2022 के लिए एक्सपेक्ट जो एक्सेप्टेड बोलते हैं ना, जो दिन भर हम लोग जो कुछ पढ़ते हैं उसका निचोड़ इस क्लास में आपको मिलता है, जिसमें आपको Biology, Physics एंड chemistry के बहुत ही शानदार जानदार जो है फैक्ट मिलते हैं। तो चलिए आइए इस सेशन का आगाज़ करते हैं। अगर सेशन आपको अच्छा लगे तो सेशन को लाइक करना है, अपने साथियों का शेयर करना मत भूलिए। देखिए आप सभी के लिए जो है क्या-क्या क्वेश्चन है। पहला आज का यह क्वेश्चन बोला गया है कि इलेक्ट्रॉनिक डायनामा आपका डायनामो की खोज किसने की, इलेक्ट्रिक डायनामो की खोज किसने की, तो माइकल फैराडे ने इलेक्ट्रिक आपका डायनामो की खोज की थी। नेफ्रोलॉजी किसके अध्ययन को कहा जाता है, तो वृक्क से संबंधित जो रोगों का अध्ययन हम लोग नेफ्रोलॉजी कहते हैं। और कल या जो है परसों वाली क्लास में ये क्वेश्चन आपको देखने को मिला था। देखिए जियोट्रोपिज्म क्या होता है आपका, जियोट्रोपिज्म क्या होता है, ये थोड़ा नया है, इसे आप लोग जरूर ध्यान दीजिए कि क्या होता है। गुरुत्वाकर्षण के सापेक्ष पौधों के अंगों में वृद्धि। क्या कहा मैंने, ये आपका जियो आपका जियोट्रॉपिक्स क्या होता है, तो जियोट्रॉपिक्स की बात करें तो गुरुत्वाकर्षणों के सापेक्ष पौधे की पौधों के अंगों में वृद्धि होती है। ध्वनि आपका तरंगे किसके कारण उत्पन्न होती है, तो ध्वनि तरंगे जो है आपका परावर्तन के कारण क्या होती है, आ, उत्पन्न होती है, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, ध्वनि तरंगे के कारण प्रतिध्वनि जो उत्पन्न होती है वह आपका परावर्तन के कारण होती है। और मैंने आपको काफ़ी अच्छे से बता रखा है कि ध्वनि क्या रखती है सर जी, धैर्य रखती है। और ये ध्वनि क्या होता है, अनुदैर्ध्य होती है। और ये क्वेश्चन आपका सी जी आपका बी एस सी में क्वेश्चन पूछा गया था, अभी वर्तमान जो आप लोगों ने दिया होगा। होमोसेपियन किसका वैज्ञानिक नाम है, तो मनुष्य का होमोसेपियन वैज्ञानिक नाम होता है। किस कोशिका में माइटोकॉन्ड्रिया नहीं पाया जाता, तो आपका मानव के लाल रक्त कोशिकाओं में माइटोकॉन्ड्रिया नहीं पाया जाता है, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। आवर्त सारणी किसने दिया था, तो आवर्त सारणी आपके मेंडल ने दिया था, मेंडलीफ ने दिया था। और आधुनिक आवर्त की सारणी की बात करें तो मोजले ने दिया था। अभी वर्तमान में कौन सी आवर्त सारणी चल रही है, तो अभी आपकी वर्तमान में अब मोजले की आवर्त सारणी चल रही है, जिसमें 118 तत्व है। कितने तत्व है आपके, 118 तत्व है।
और कमेंट्स बॉक्स में आपको ये कमेंट्स करके बताना है कि ऐसा कौन सा तत्व है जिसको एक निश्चित स्थान अभी तक नहीं मिला है। ओके, और ये मैंने आपको करवाया भी है। देखिए, सूक्ष्म जीव और पर्यावरण के बीच के संबंध का अध्ययन क्या कहलाता है? तो इकोलॉजी होता है। किसके किसमें? सूक्ष्म जीव एवं आपके पर्यावरण के बीच के संबंध को हम लोग इकोलॉजी कहते हैं। एक्सरे की खोज आपके रोंटेजन ने की थी, ठीक है। किसकी खोज? एक्सरे जो हम लोग लेते हैं ना, जो आप लोग एक्सरे लेने जाते हैं, आपकी कुछ हड्डी टूटी या कुछ भी हुआ तो आप लोग एक्सरा लेते हैं, तो उसकी खोज किसने की थी? तो आपका रोंटेजन ने क्या की थी? एक्सरे की खोज की थी। बात करें बिना उपग्रह वाले जो ग्रह होते हैं बुध और शुक्र होते हैं, ये क्वेश्चन आपको पहले भी देखने को मिला था। दूरी के स्थान पर जो दूरी के स्थान परिवर्तन को विस्थापन कहते हैं, इसका मतलब समझ चुक समझ आया था मैंने आपको, और बार बार मैं अगर ऐसे क्वेश्चन आएंगे तो आपको समझाऊंगा। ये देखिए सर, ये जो है पॉइंट ए है और पॉइंट बी है। अगर दूरी की बात करते हैं तो सर ये देखिए, दूरी की बात करें तो कुल दूरी आपका दूरी जैसे कि चली गई, जो चली गई टोटल दूरी आपकी होगी, ठीक है, जो ए बिंदु से पहले बी में आएगी, ठीक है, और बी से ये सी में जाएगी, तो ये क्या होगी आपकी दूरी कहलाएगी। पर विस्थापन क्या होता है सर जी? तो मैं तो यही देखूंगा, विस्थापन वो शॉर्टेस्ट दूरी होती है, ठीक है। तो क्या होगा, मैं तो डायरेक्ट सर जी ए से सी जा सकता हूँ, क्यों मैं आपका जो है बी पर आऊँगा, बी से सी पर जाऊँगा, तो ये शॉर्टेस्ट दूरी आपका विस्थापन होती है, ये आपको समझना है और यही आपका क्वेश्चन पूछा गया था। मार्स गैस कौन सी होती है? तो मैथेन गैस मार्स गैस होती है, और मैंने बताया था ये दलदली क्षेत्रों में पाई जाती है। बायोगैस का मुख्य बायो जो गैस होती है उसका मुख्य घटक क्या होता है? मेथेन ही होती है, जो आपका 50 से 70% होती है। और इसके बाद की बात करो तो फिर आपकी कार्बन डाइऑक्साइड होती है, किसके बाद? आपके मेथेन के बाद। तो आपका मानव त्वचा की औसतन मोटाई कितनी होती है? तो लगभग की बात करें तो 1.95 mm जो होती है इसकी मोटाई होती है। आपको ध्यान रखना है कि मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा होता है? तो आपका त्वचा ही मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग होता है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए, रक्त का थक्का जमने में कौन सा विटामिन काम आता है? तो विटामिन के काम आता है। ओके, आपका एच एच ओ एल का रासायनिक नाम क्या होता है? पोटेशियम ऑक्साइड जो होता है इसका रासायनिक नाम होता है। मिल्क वे तारा सबसे नज़दीक का तारा होता है आपका एड्रोमे एड्रोमेडा मैक्स, जिसे हम लोग गैलेक्सी कहते हैं। पौधे की पत्तियों का रंग हरा होता है, तो ये क्लोरोफिल के कारण ऐसा होता है कि पत्तियों का रंग कैसा होता है? हरा होता है। आगे देखिएगा नेक्स्ट क्या बोला है कि जीव और उसके पर्यावरण के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो आपका पर्यावरण और जो है उसके अध्ययन के, जीव एवं पर्यावरण के अध्ययन को हम लोग पारिस्थितिकी कहते हैं। आगे देखिएगा नेक्स्ट क्या है, आपसे नेक्स्ट पूछा है कि मानव नेत्र में रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब कैसा होता है। जो आपकी आँख है ना, वही तो आपकी रेटिना है, तो रेटिना पर जो आपका चित्र बनता है बच्चा वास्तविक बनता है, परंतु आपको ये सामने में आपको दिखता तो सीधा है, परंतु बनता कैसा है, उल्टा बनता है। ये आपको ध्यान रखना है, काफ़ी कन्फ्यूजन क्रिएट करता है ये एग्जाम में क्वेश्चन। ओके सर जी, आगे चलते हैं। किसी तार का प्रतिरोध दुगुना कर दिया जाए तो वोल्टेज पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो वोल्टेज क्या होगा सर जी, क्या होगा, कम हो जाएगा। समझ चुके क्वेश्चन क्या बोल रहा है, किसी तार का प्रतिरोध क्या कर दिया जाए, दुगुना कर दी जाए, V is equal to I R से ये हम लोग क्या कर सकते हैं, सिद्ध कर सकते हैं। तो ये ध्यान रखना है कि क्या हो जाता है सर जी, प्रतिरोध जो है कम हो जाता है। क्यों कम होता है, इसका रीज़न भी आपको पता होना चाहिए, क्योंकि ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। वोल्टेज जो है प्रोपोर्शनल होता है किसके, आपके जो है प्रतिरोध के, रेजिस्टेंस के। पीता, पपीता के पीला रंग होने का कारण क्या होता है, तो अगर पपीता का पीला जो रंग होता है वो आपका फ्लो, आपका फ्लोवोनाइड्स के कारण ऐसा होता है। नेत्र, ये तो बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, यूनिक क्वेश्चन है कि नेत्र आपका गोलक में कितनी मांसपेशियां होती है। अगर बात करें आप में कितनी, आपका शरीर में 600 आपको उनचालीस टोटल मांसपेशियां होती है, और नेत्र की बात करें तो उसमें 6 क्या होती है, मांसपेशियां होती है। ये आप लोगों को ध्यान रखना है। किस कार्य के लिए आइंस्टाइन को नोबेल पुरस्कार दिया था? तो बच्चा ध्यान रखिएगा, जो आइंस्टाइन थे उनको जो है फोटो इलेक्ट्रिक आपका इफेक्ट के लिए नोबेल जो है दिया गया था। मानव श्वसन के दौरान कौन सी गैस निकलती है? हम लोग लेते तो सारी गैस है, ठीक है, ठीक है, पर देखिए कार्बन डाइऑक्साइड जो है इसका सही आंसर होगा कि मानव श्वसन के दौरान जो हम लोग छोड़ने वाली गैस है वह जो आपकी कार्बन डाइऑक्साइड होती है। पिच ब्लेड संबंधित है, तो बच्चा पिच ब्लेड किससे संबंधित है? तो यूरियन आपका यूरेनिया, यूरेनियम का एक क्या है, यह क्या है, अयस्क होता है। आगे बढ़ते हैं, परमाणु संख्या क्या होती है? तो आपका परमाणु के केंद्रक में उपस्थित प्रोटॉनों की संख्या को परमाणु संख्या हम लोग कहते हैं। आगे देखिएगा कि प्रकाश संश्लेषण में ऑक्सीजन निकलता है, प्रकाश संश्लेषण में ऑक्सीजन निकलता है तो किससे सर जी? वाटर से, जल से, ये भी आपको ध्यान रखना है। आपका सोर्स कोड को क्या है, आपका सोर्स कोड को ऑब्जेक्ट मोड में परिवर्तन करता है, या ये आपको ध्यान रखना कंपाइलर। कौन परिवर्तित करता है गाइस? तो कंपाइलर जो है परिवर्तन करता है।
जड़त्व का नियम किस नियम से निकल के आता है? तो न्यूटन का फर्स्ट लॉ, ठीक है, न्यूटन का फर्स्ट लॉ से ही v बराबर u plus A T से क्या होता है, ये आपके सामने निकल के आता है जड़त्व का नियम कि कोई वस्तु विराम अवस्था में है तो विराम अवस्था में रहेगी, जब तक कि उस पर कोई बाह्य बल नहीं लगाया जाएगा तब तक वह वस्तु क्या होगी, विराम अवस्था में रहेगी, वो अपना स्थान क्या होगी, परिवर्तन नहीं करी। इसे ही आपका न्यूटन का फर्स्ट लॉ और आपका जड़त्व नियम भी कहते हैं। कवकों का अध्ययन माइकोलॉजी और शैवालों का अध्ययन आपका फाइकोलॉजी कहलाता है, ठीक है, ये दोनों आपको अपोजिट होते हैं। आगे देखिएगा, चिकन पॉक्स के टीका का नाम क्या है? तो आपका वेरिसेला जोस्टर वायरस जो होता है वो चिकन पॉक्स के टीके का नाम होता है। ये डिजीज़ वाले क्वेश्चन तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको देखने को मिलते हैं। पोलियो के टीके की खोज किसने की थी? जॉन सॉल्क ने की थी। ये भी आपको ध्यान रखना है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एडवर्ड जेनर ने किस टीके की खोज की? तो चेचक के टीके की खोज किसने की थी बच्चा? तो एडवर्ड जेनर ने की थी। ये भी हमें क्या रखना है, ध्यान रखना है कि सबसे तेज जो है ये आपने पूछेगा। लोहे का शुद्ध रूप होता है तो लोहे का शुद्धतम रूप कौन सा होता है? तो पिटवा लोहा लोहे का शुद्धतम रूप होता है, ये आपको ध्यान रखना है। स्कूटर में या स्कूटर के आविष्कारक कौन है? तो आपको ध्यान रखना है वो आपका ब्रॉड शाह जो है स्कूटर के क्या है, आविष्कारक होते हैं, आविष्कारक होते हैं। आपके सापेक्षता का सिद्धांत किसने दिया था? तो सापेक्षता का सिद्धांत आपके आइंस्टीन ने दिया था, ठीक है। सर आइज आ, जो है आइंस्टीन ने जो है सापेक्षता का सिद्धांत दिया था। ई बराबर एम सी स्क्वायर आपने पढ़ा होगा। चलिए गाइस आगे चलते, ओजोन परत की मोटाई मापते किससे है? तो ओजोन परत मनाया जाता है 16 सितंबर को। कितने दे, दे, तारीख को मनाते हैं? 16 सितंबर को ओजोन परत दिवस मनाते हैं। और ओजोन परत को हम लोग डॉप्सन से मापते हैं। सबसे नीचे वाली परत होगी आपकी क्षोभ मंडल, फिर आएगा आपका समताप मंडल, फिर जिसे हम लोग कहते हैं ओजोन मंडल, ठीक है। तो ये सारे मंडल आपको पता होना चाहिए, यहाँ से एक नए क्वेश्चन निकल के आता है। मलेरिया तो पता है आपको, मलेरिया रोग जो है मादा एनाफिलिस मच्छर के काटने से फैलता है और मैंने आपको ये भली भांति बताया है। जल एक यौगिक है जो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का होता है। जल क्या है? जल एक, और वायु भी पूछा जाता है, वायु क्या है? तो वायु भी एक मिश्रण होती है और आपको जल क्या है, ये एक यौगिक होता है। ओजोन परत, ओजोन की परत जो है पाई जाती है तो ओजोन मंडल में। देखिएगा इस मैंने अभी ही आपको ये समझाया है और ये देखो क्वेश्चन टपक चुका है। तो ये जो चीज़ें मैं आपको बताता हूँ ये को रिलेटेड होकर आगे आपके निकल के आते ही है। आगे देखिएगा, आपसे बोला है कि डायलिसिस एक इलाज विधि है, तो डायलिसिस किडनी में होती है। आपको बोला जाता है ना कि डॉक्टर बोलता है आपको कि आपको डायलिसिस करवाना पड़ेगा, तो वो किडनी से संबंधित होती है, इसलिए क्या होता है आपकी डायलिसिस होती है। दाब की इकाई यूनिट क्या होती है? तो पास्कल होती है। तो दाब होता क्या है?
दाब होता क्या है? तो आपका दाब कितना फोर्स लगा रहे हैं, कितने एरिया में लगा रहे हैं, ये क्या होता है आपका फोर्स अपॉन क्षेत्रफल, बल अपॉन एरिया, मतलब बल अपॉन क्षेत्रफल, ये क्या होता है आपका सर जी दाब होता है। और दाब की ऐसा यूनिट क्या होती है? पास्कल होती है। सोनार क्या है? तो साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग, ये क्या होती है? तो यह जो है आपका उपयोग आती है समुद्र में, जो आपके बड़े-बड़े जहाज होते हैं ना, जो डूब जाते हैं, उन्हें पता लगाने के लिए सोनार का यूज़ किया जाता है, साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग का। वायु में नाइट्रो, वायु, अब आपका वायुमंडल में नाइट्रोजन कितना प्रतिशत होता है? तो आपका 78% होता है। कितना होता है? 78% होता है। यह आप लोगों को ध्यान रखना है। और आज का सेशन यही तक आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आपको सेशन अच्छा लगे और सेशन में आपको कुछ सीखने को मिलेंगे तो सेशन को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ क्या करें, इसे शेयर करें, ताकि वह भी जो है samadhanstudy से पढ़कर इसका बेनिफिट उठा सके। और मैं यही चाहता हूँ कि आप लोग जो है एक अच्छी मुकाम हासिल करें, एक अच्छी पोस्ट पर सेलेक्ट होके जाए। चलिएगा, मिलते हैं नई क्लास के साथ। और हाँ, आपकी लाइव क्लासेस मैं आपको बता दूँ, काफ़ी बच्चे रिकॉर्डेड देखते हैं, तो आप सभी को देखिएगा इस मॉर्निंग मेरा 6:30 को सेशन होता है, ठीक है। उसके बाद ये वाली आपके ट्रिक वाली क्लास होती है। देन उसके बाद 9:30 को आपका इवनिंग में, रात में आपका सेशन होता है नाइट में। तो ये एक मतलब अभी ये दो सेशन आपके लिए लाइव प्रोवाइडेड है और जल्द ही इससे और भी ज़्यादा मैं सेशन आपके लिए प्रोवाइडेड करूँगा, तो इसके लिए जो है आप लोग बने रहिएगा। तो मिलते हैं अगले अपडेट के साथ नए वीडियो में नई क्लास के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।